ओके, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप एक नया pan card को बना सकते हो। इतना ही नहीं कि हम आपको खुद का एक नया pan card बनाकर दिखाने वाले हैं। जब भी नया pan card बनाने का बात आता है तो हमें डॉक्यूमेंट भेजने का ज़रूरत पड़ता है। जब भी हम एक नया pan card बनाते हैं तो हमें कहीं ना कहीं डॉक्यूमेंट भेजना पड़ता है। बिना डॉक्यूमेंट भेजे pan card नहीं बनता है। लेकिन आज की वीडियो में एकदम हटके एकदम अलग तरीका बताएंगे, आपको कहीं भी कोई डॉक्यूमेंट भेजने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तब आप बोलोगे कि आधार ई साइनिंग के थ्रू बनाओगे जिसमें सिग्नेचर नहीं आता है, लेकिन आज की वीडियो में वो भी बताएंगे कि सिग्नेचर, नया फोटो, फादर नेम, हर चीज़ आएगा और डॉक्यूमेंट भी कहीं नहीं भेजना पड़ेगा। तो चलिए आज की इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं और step by step full process आपको बताते हैं कैसे आप एक नया pan card को बना सकते हो। एक नया pan card बनाने के लिए सिंपली आपको किसी भी ब्राउजर में आ जाना है एंड सर्च बार में सर्च करना है N S D L PAN and enter कर देना है। एंटर करने के बाद आपके सामने ये वाला वेबसाइट आएगा जहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, बस इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है एप्लीकेशन टाइप, तो प्लीज सिलेक्ट पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे सिलेक्ट करना है new PAN Indian citizen form ninety form forty nine A, इस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कैटेगरी में आपको सिलेक्ट करना है इंडिविजुअल। उसके बाद टाइटल में आप जो भी हो, लड़का हो, लड़की हो, श्रीमती हो, जो भी हो, वो सिलेक्ट यहाँ पर कर सकते हो। तो मैं एक लड़के का बनाने वाला हूँ तो यहाँ पे मैं सीरी सिलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद जिसका pan card बनाना है उसका फर्स्ट नेम, अगर मिडिल नेम है तो मिडिल नेम, नहीं है तो लास्ट नेम एंटर कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ पूरा एंटर कर सकते हो या फिर कैलेंडर से भी चॉइस कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी एंटर कर दीजिए, फिर मोबाइल नंबर एंड यहाँ पर I agree करके कैप्चर कोड को फिल कर दीजिए और सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। थोड़ा देर का प्रोसेसिंग होगा और आपके सामने ये वाला इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पर सिंपली एक ऑप्शन दिख रहा होगा टोकन नंबर, तो टोकन नंबर आपको संभाल के रखना है जब तक आपका pan card बन नहीं जाता है, नहीं तो आपको इन फ्यूचर दिक्कत हो सकता है pan card बनने में। तो इस टोकन नंबर को कॉपी करके ये स्क्रीनशॉट वगैरह लेके आपको एकदम सेफली रख लेना है। उसके बाद यहाँ पर continue with PAN application form पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा होगा, submit digitally through E K Y C, sign up paperless, यानी कि यहाँ पे तो पेपरलेस है, पेपर वगैरह कहीं भेजने का जरूरत नहीं है, लेकिन आपका इस तरीके से सिग्नेचर आपके pan card पे नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पर अगर आप दूसरे को सिलेक्ट करते हो तो आपका सिग्नेचर भी आएगा, नया फोटो भी आएगा, फादर का नाम भी आएगा, एकदम मस्त pan card बन जाएगा। तो दूसरे वाले कॉलम को सिलेक्ट करना है, फिर नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। फिर यहाँ पे पूछा जा रहा है आपको फिजिकल pan card चाहिए या नहीं, मतलब पोस्ट ऑफिस से जो pan card आता है वो चाहिए या नहीं। नहीं चाहिए तो बहत्तर रुपये कटेगा, चाहिए तो एक सौ सात रुपये कटेगा। तो हमें फिजिकल pan card भी चाहिए और ईमेल पे भी चाहिए, तो यहाँ पे हम यस कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड का लास्ट चार डिजिट यहाँ पर एंटर कर देना है। जो भी आपका आधार कार्ड का नंबर है वो लास्ट चार डिजिट एंटर कर देना है। बाद जो भी आपके आधार कार्ड में आपका नाम है, यानी कि जिसका भी pan card बना रहे हो उसका जो भी नाम है, तो यहाँ पे आपका पूरा का पूरा नाम लिख देना है। फिर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो full full name The applicant, यानी कि पूरा नाम अप्लीसेंट का यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो first name, last name, middle name होगा तो वो भी, एंड यहाँ पर पूरा नाम का मतलब pan card पे कौन सा नाम आएगा वो भी दिखा दिया जा रहा है, डेट ऑफ बर्थ क्या है वो भी। उसके बाद यहाँ पर जो भी आपका जेंडर है उस जेंडर को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। फिर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। अगर आपका अदर नेम है यानी कि जो आपका आधार कार्ड पे है इसके अलावा भी कोई नेम है तो यस करके नाम फिल करेंगे, नहीं है तो नो कर लेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। ओके, उसके बाद यहाँ पर अपने फादर का फर्स्ट नेम, अगर मिडिल नेम है तो अपने फादर का मिडिल नेम, और अगर फादर का लास्ट, फिर फादर का लास्ट नेम यहाँ पर एंटर कर दीजिएगा। फादर का लास्ट नेम एंटर कर दीजिएगा, फादर का जो नाम वगैरह वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद मदर का first name, middle name and last name enter कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपकी जो मदर है और जो फादर है उनमें से किनका आप pan card पे नाम को रखना चाहते हो, तो जनरली फादर का ही होता है, फादर को सिलेक्टेड रहने देना है एंड नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपका इनकम के बारे में पूछा जा रहा है, तो आप अगर सैलरीड पर्सन जो भी हो वो सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन हमारे केस में कोई भी इनकम नहीं है तो हम यहाँ नो इनकम को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद एड्रेस कम्युनिकेशन में कौन सा डालना चाहते हो, घर का एड्रेस डालना चाहते हो रेसिडेंट सेलेक्ट करेंगे, ऑफिस का डालना चाहते हो तो ऑफिस सेलेक्ट करेंगे, फिर घर का एड्रेस देना चाहते हो तो रेसिडेंट, तो रेसिडेंट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम क्या करते हैं, डोर, रूम, फ्लैट या ब्लॉक नंबर में से किसी एक का नंबर दे देना है। फिर विलेज या बिल्डिंग का नाम यहाँ पर दे देना है। फिर रोड, स्ट्रीट या पोस्ट ऑफिस का नाम यहाँ पर दे देना है। एड्रेस को फिल करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये बात को आपको ध्यान में रख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको टाउन सिटी में दे देना है, फिर कंट्री, फिर स्टेट, फिर पिन कोड एंड आपका एड्रेस जो कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपने रेसिडेंट सेलेक्ट किया होगा तो नीचे ऑफिस एड्रेस डालने की जरूरत नहीं है, लेकिन ऑफिस सेलेक्ट किया होगा तो ये सारी चीज़ों को ऑफिस में डाल, ऑफिस एड्रेस में डालना चाहिए होगा आपको। लेकिन रेसिडेंट सेलेक्ट किया है तो इसी तरीके से फिल करिए एंड डायरेक्टली नीचे स्क्रॉल डाउन कर दीजिए। फिर यहाँ पे कंट्री कोड में सिलेक्टेड पे क्लिक करिए, पर सिलेक्टेड पे क्लिक करना है एंड इंडिया को एंटर करके इंडिया को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर दिखा दिया जा रहा है, ईमेल आईडी दिखा दिया जा रहा है, तो ये सब चेंज भी कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो क्योंकि आपने पहले ही डाल दिया था। उसके बाद डायरेक्टली नीचे, उसके बाद नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे एंड नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है इंडियन सिटीजन एंड फिर यहाँ पर आपको अपना स्टेट सिलेक्ट करना है, फिर सिटी सिलेक्ट करना है, एरिया का एरिया का नाम आ जाएगा तो यहाँ पे इसको सिलेक्ट करना है एंड नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आधार को सिलेक्ट करना है, प्रूफ ऑफ एड्रेस में आधार को, और यहाँ पर proof of date of birth में भी आधार को ही सिलेक्ट करना है। ये सारे आधार को सिलेक्ट, फिर यहाँ पर सिलेक्टेड पे क्लिक करना है एंड फर्स्ट को सिलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे आपको अपना प्लेस डाल देना है, जो भी आपका प्लेस है, जो भी जहाँ आपका घर है, जो भी प्लेस है वो डाल देना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपना फोटो अपलोड करना है, तो प्लस वाले बटन पर क्लिक करना है, एक पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पर अपलोड कर देना है। तो जो जहाँ पर भी आपने सेव करके रखा होगा वो फाइल आ जाएगा। तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे फ़ोटो को चेस कर लेते हैं। फ़ोटो चेस करने के बाद आ चुका है। अब यहाँ पर अपलोड वाला जो बटन दिख रहा होगा, बस अपलोड वाले बटन पर क्लिक करना है। आपका फ़ोटो जो है वो सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। फ़ोटो अपलोड होने के बाद आप सिग्नेचर अपलोड करना है तो इस वाले कॉलम में प्लस पे क्लिक करना है एंड जो है अभी आपने सेव करके रखा उसको सिलेक्ट करना है एंड अपलोड पे ओपन या ऐसा कुछ आएगा तो उस पर क्लिक कर देना है। फिर आपको अपलोडेड वाले बटन पर क्लिक कर देना है। आपका सिग्नेचर भी अपलोड हो जाएगा एंड प्रीव्यू सेक्शन भी आपको शो कर दिया जाएगा कि आपका सिग्नेचर अपलोड हो चुका है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में आपको प्लस पे क्लिक करना है एंड आधार कार्ड को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। फिर ओपन पे क्लिक करते हैं अगर कंप्यूटर ब्राउजर से कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपलोड वाले बटन पर क्लिक कर देना है तो आपका आधार कार्ड भी यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद, अपलोड करने के बाद सबमिट वाले बटन पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड का लास्ट आठ डिजिट एंटर कर देना है। फिर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, पूरा का पूरा नीचे स्क्रॉल डाउन कर देना है। एकदम यह है कि आपको प्रीव्यू चेक कर लेना है, आपने जो भी डिटेल दिया है वो सही है या गलत है। धीरे धीरे सबको नीचे स्क्रॉल डाउन करते करते मैच करते करते नीचे आएंगे एंड यहाँ पे सारे चीज़ को देख लेंगे सही है या गलत है। सारा चीज़ सही है तो डायरेक्टली नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे एंड प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑनलाइन पेमेंट थॉट पेटीएम पे क्लिक कर लेना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे I agree करना है। फिर प्रोसीड टू पेमेंट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन आईडी को कॉपी करके सेफली रख लेना है। फिर पे कंफर्म वाले बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको यूपीआई पे क्लिक करना है एंड यूपीआई आईडी डाल के पेमेंट कर लेना है। पेमेंट करने के बाद यहाँ पर मैं दिखा दूँ, जैसे ही आप पेमेंट करेंगे तो आपको ट्रांजैक्शन स्टेटस शो कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, I agree पे क्लिक करना है एंड ऑथेंटिकेट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। आपका ऑथेंटिकेट हो जाएगा एंड यहाँ पे इस तरीके का कॉलम आएगा तो ओटीपी ऑथेंटिकेशन पे क्लिक करना है। आपने जो भी मोबाइल नंबर दिया है या फिर जो भी आधार से लिंक मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी गया है, उसका ओटीपी इस वाले बॉक्स में एंटर करना है एंड सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। फिर कंटिन्यू विथ ई साइनिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको आधार नंबर एंटर करना है एंड सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। आपके आधार से जो लिंक मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी गया है, उसका ओटीपी इस वाले बॉक्स में एंटर करना है एंड यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। आपके सामने पीडीएफ आएगा, आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है उससे पूरा का पूरा डेट ऑफ बर्थ लिख के ओपन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक्नॉलेजमेंट नंबर आ जाएगा और इसी तरीके से आपका Pan Card Apply हो चुका है, यानी कि आपका Pan Card बनने के लिए चला गया है। अब आपका पंद्रह दिन के अंदर, अब आपका एक महीने के अंदर आपका Pan Card आपके घर पे आ जाएगा और पंद्रह दिन के अंदर आपका Pan Card आपके ईमेल आईडी पर आ जाएगा। इसी तरीके से आप एक नंबर Pan Card बना सकते हो। I hope कि ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।